छोड़ पढ़ाई, पकड़ लो कढ़ाई, मिलकर तलो पकौड़ा। छोड़ पढ़ाई, पकड़ लो कढ़ाई, मिलकर तलो।
नमस्ते दोस्तों, आप सभी देख रहे हैं यूट्यूब चैनल अमेठी ब्लॉग और मैं हूँ अमेठी उत्तर प्रदेश से अंकुर तिवारी। वैक्सीनेटर एवं सहायक भाइयों, अब आप लोग नहीं हो पाएँगे सरकारी। हमारा टाइटल है, जैसा कि आप सभी ने देखा होगा। अब इसका कारण क्या है, सारी चीजें आपको हम बताएँगे, एक एक पॉइंट मैं आपके साथ में शेयर करूँगा, लेकिन आप वीडियो में बने रहिए और ये बातें समझ में आती हैं तो आज मैं लाइक सब्सक्राइब करने के लिए नहीं कहूँगा, और जो भी आए आप कीजिएगा, और लेकिन कमेंट में अपनी राय जरूर दीजिएगा। आपसे इतना जरूर कहना चाहूँगा इस वीडियो के लिए। तो जो भी सोशल मीडिया पर एक्टिव हैं, जो भी सोशल मीडिया चलाते हैं, फेसबुक, व्हाट्सएप, ट्विटर, उनको तो बताना नहीं है, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि अब जितनी भी सरकारी नौकरियाँ हैं वो सबसे पहले पाँच साल के लिए पहले सारे लोग जो है जब निकाल लेंगे एग्ज़ाम, तो उसके बाद में पाँच साल के लिए वो लोग जो है संविदा पर होंगे। संविदा पर जब उनका सारा आ, सही रहेगा तब वो जा कर के कहीं पर सरकारी होने के उनके चांस होंगे, वो भी पाँच छः साल बाद। तब तक उनका जो भी हिसाब किताब होगा, जो भी सैलरी होगी, वो संविदा वाली ही मिलेगी। तो आप समझ सकते हैं कि ये कितनी बुरी खबर है उन अभ्यर्थियों के लिए जो निरंतर प्रयास करके और कठोर मेहनत करके सरकारी होंगे। और बात उसी के साथ ये भी करते हैं कि जितने भी संविदा वाले हैं उनको कहीं ना कहीं आस रहती है, जैसे वैक्सीनेटर और सहायक ही हो गए, तो उनको एक आशा थी कि कहीं ना कहीं कभी ना कभी ये जा करके सरकारी सरकार कर देगी, इलेक्शन में कर देगी या इलेक्शन के बाद कर देगी, या फिर कभी ना कभी तो सरकार देखेगी ही, कोई ना कोई सरकार सोचेगी इन सब के बारे में। लेकिन मैं आपको बता दूँ कि उत्तर प्रदेश सरकार ने जो है एक नया नियम लागू कर दिया है कि पाँच साल संविदा के बाद अब हो जाएँगे, फिर हो, सरकारी होंगे। तो जब आप समझ सकते हैं कि जो सरकारी के लिए क्वालिफाइड हैं उनके साथ में ये हो रहा है, तो जो संविदा पर भी नहीं है और एक योजना के तहत भर्ती हुए हैं उनके लिए तो ये बहुत ही असंभव सा काम है कि वो कभी संविदा पर या सरकारी होंगे। ये मेरा मानना है, ये गलत भी हो सकता है, सही भी हो सकता है, ये सरकार के हाथ में है। मैं ये नहीं कहता हूँ, ये दावा नहीं करता हूँ कि हाँ ये कभी नहीं होंगे, लेकिन जो एक पूर्वानुमान लगाया जा सकता है वो आप लोग भी समझ रहे हैं और मैं भी समझ रहा हूँ। इतना जिस हिसाब से इस विभाग के लिए कोई भी जो है नहीं देख रहा है, चाहे जितने भी ट्वीट करो, हज़ार ट्वीट करो, लाख ट्वीट करो, हम ही नहीं, पता नहीं कितने संघों ने जो है पत्र लिखा होगा, ट्वीट किया होगा, लेकिन फिर भी कोई जो है स्थिति में बहुत बड़ा परिवर्तन नहीं आया और ना ही कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन मिलता है कि हाँ इस पर ये होगा या वैक्सीनेटर सहायकों को इतने दिन बाद सरकारी कर दिया जाएगा या इनके भी जो है खर्चे होंगे।
दोस्तों, मैं आप लोगों को एक बात बहुत ही विशेष बताना चाहता हूँ कि कुछ जगहों पर जहाँ पर पशुओं की संख्या कम है और टैग लगाने वाले हैं बेचारे, अगर वो पूरा साल वर्क करेंगे तब भी अगर पशुओं की संख्या कम है तो वहाँ पर उनका जो भी हिसाब किताब होगा वो इतना ज़्यादा नहीं बनेगा कि उनका पूरा साल भर का हिसाब किताब निकल सके। तो बेरोजगारी का आलम इतना ज़्यादा इस सरकार में बढ़ता चला गया और ये सरकार सिर्फ हो हो होता रह गया, बस मोदी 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 करते रह गए सारे युवा। और कहीं ना कहीं अगर देखा जाए, ज़मीनी स्तर पे देखा जाए तो कितना कार्य हुआ है वो आप लोग खुद जानते हैं। मैं किसी पार्टी का समर्थन नहीं करता हूं, चाहे कांग्रेस हो या बीजेपी हो या अदर पार्टियां हो, सपा बसपा कुछ भी हो उत्तर प्रदेश में, हमें उससे मतलब नहीं है। मुझे बस ये मतलब है कि जितने भी युवा हैं हमसे जुड़े हुए हैं, और मैं खुद को भी लेता हूँ इसी कैटेगरी में शामिल करता हूँ, वैक्सीनेटर और सहायक भाई जितने भी हैं, या फिर मैं खुद को भी इसी में शामिल कर रहा हूँ। तो जितने लोग हैं सबको जो है कहीं ना कहीं रोजगार की ज़रूरत है और वो ये सरकार देने में असमर्थ है। आप इस समय देख सकते हैं ट्विटर पर सबसे एक नंबर पर जो है बेरोजगार, मतलब आप जा करके और सर्च करा लीजिएगा और फिर वहाँ पर इतने ज़्यादा आपको वीडियो देखने को मिल जाएंगे कि हर जगह पर आप देखने को, यूट्यूब पर भी आप सर्च करेंगे तो आपको देख सकते हैं हज़ारों जो है जगह पर जो है आक्रोश में युवा भड़क भड़के हुए हैं। अभी पाँच सितंबर को पाँच बज के पाँच मिनट पर जो है ताली थाली बजाए, उसके बाद में मोमबत्ती वाला हुआ, उसके बाद अब फिर जो है देखो क्या होता है आगे, क्या करते हैं ये लोग। और कोरोना का टाइम ना होता तो हो सकता है इतने लोग सड़कों पर भी आ जाते। और हिंदुस्तान में सबसे ज़्यादा जो है संख्या जो है युवाओं की है, तो इनको इग्नोर नहीं किया जा सकता। अगर इनके साथ में बदसलूकी की तो सरकार बदल सकती है और सरकार को इस चीज़ का खामियाजा भी भुगतना पड़ेगा। तो अभी इनकी सरकार है, चाहे जो भी करें, लेकिन दोस्तों मैं किसी पार्टी विशेष का समर्थन नहीं करता, आप चाहे जिस पार्टी से हों, लेकिन एक चीज़ ज़रूर देखिएगा कि जो सरकार कुछ ना करे भविष्य में उसको हम लोगों को वोट नहीं करना है, और चाहे वो जो भी सरकार हो वोट उसी को करना है जो भविष्य में कुछ करे। और ये अंधी भीड़ जो होती है वो अंधी होती है, कहीं ना कहीं हो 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 में हो गया, और ज़मीनी स्तर पर देखा जाए तो कुछ हो नहीं पा रहा है। युवाओं के लिए मैं खासकर बात कर रहा हूँ। बाकी फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। जय।